नमस्कार, आप देख रहे हैं India News का YouTube channel इन खबर। मैं हूं आपके साथ कंचन जसवानी और हमारे साथ है मनोज कुमार जी। आज का हमारा टॉपिक है क्या पाकिस्तान बौखला गया है, क्योंकि आपने देखा होगा न्यूज़ चैनल्स में और कई ऑनलाइन जगह भी आपने ये पढ़ा होगा, जिस तरह से पाकिस्तान में 370 हटने के बाद बैठकों का दौर जारी है, उससे तो यही अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि पाकिस्तान में एक घबराहट सी मची हुई है। बैठक का दौर जारी है, विदेश मंत्री का बयान आ रहा है, इमरान खान का बयान सामने आ रहा है। आखिर पाकिस्तान में ये घबराहट क्यों है? मनोज जी, ये समझने की कोशिश करेंगे।
हम्म।
राजनयिक संबंध की समीक्षा, व्यापार को रोक देना और एक के बाद एक बयानबाजी करना भारत पर।
हम्म। अब समझौता एक्सप्रेस को भी रोक देना।
370 समझौता एक्सप्रेस अब वो वापस आई है, कुछ देर पहले हमने देखा अटारी स्टेशन पर पहुंची है, लोग वहां से सुरक्षित निकले हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
इतना बड़ा कदम पाकिस्तान का लेना, क्या इंटरनेशनल लेवल पर पाकिस्तान की हाहाकार नहीं मची हुई है हर तरह से?
देखिए, आपने हिंदी में एक कहावत सुनी होगी, खिसियानी बिल्ली खम्बा नोचे। इसका इतना सा अर्थ होता है कि अब बिल्ली के हाथ में कुछ भी नहीं है, चूँकि छींका काफ़ी ऊपर है तो बिल्ली सिर्फ खम्बा ही नोचेगी। देखिए, पाकिस्तान की जो पूरी राजनीति थी, जो पूरी धुरी थी, वो Kashmir पे केंद्रित थी। Kashmir के सहारे ही राजनीतिज्ञों की रोजी रोटी चलती थी वहाँ पे, चाहे कोई भी हुकूमत सत्ता में आए, Kashmir उसके केंद्र में था। अब Kashmir चूँकि निकल गया है, जो बीच में जो 370 बाधक था, एक दीवार की तरह काम करता था, वो दीवार तो गिरा दी गई। अब अब वहाँ अलगाववाद का मौका मिलेगा नहीं। तो जो पाकिस्तान की जो बौखलाहट है और घबराहट है, ये जितने सारे हम कवायद देख रहे हैं, इससे भारत का कुछ नहीं बिगड़ने वाला।
पर क्या ये कहा जाए मनोज जी कि क्या अब पाकिस्तान को समझ में आया है कि Kashmir भारत का हिस्सा था, भारत का हिस्सा है और भारत का हिस्सा रहेगा, या अभी भी वो इस बात को नहीं समझ पा रहा है?
हम्म, हम्म, हम्म। नहीं, वो तो पूरी तरह देखिए, बौखलाहट और घबराहट का सीधा शर्त यही है कि अब पाकिस्तान समझ रहा है कि Kashmir उसके हाथ से जा चुका है। क्योंकि 370 का जो बैरियर था, जो अलगाववाद को बढ़ावा दे रहा था, जो पत्थरबाजों को उकसाने के काम आ रहा था, या फिर जो Kashmir के ऊपर जो पूरी रोजी रोटी चल रही थी राजनीतिज्ञों की, चूँकि Kashmir केंद्र में होता था, तो Kashmir के मुद्दे को जिंदा रखना वहाँ के पॉलिटिशियंस की मजबूरी थी। आप देखेंगे कुछ घटनाओं पे अगर आप गौर करें, सुषमा स्वराज ने कई बार जिक्र किया था कि उनके नवाज़ शरीफ के साथ अच्छे ताल्लुकात थे, नवाज़ शरीफ की माताजी के साथ भी अच्छी बातचीत होती थी। चूँकि नवाज़ शरीफ की माताजी अमृतसर के रहने वाली थी, जब भी सुषमा स्वराज मिलती थी कहीं बाहर उनकी माता तो कहती थी कि तुम हमारे मुल्क से आई हो, इस बार कुछ समझौता करके जाना। तो उनका कहना था कि वहाँ के राजनीतिज्ञ निजी तौर पे तो चाहते हैं कि इसका कुछ हल निकले, लेकिन वहाँ के जो हालात हैं, जैसा कि मैंने कहा कि Kashmir को जब तक धुरी में ना रखा जाए तब तक वहाँ की राजनीति चल नहीं सकती। और अब देखिए, पाकिस्तान में जो बौखलाहट जो दिखाई दे रही है, ये इमरान खान की मजबूरी भी है। इमरान खान इस तरह का स्टेप भी अगर नहीं लेंगे, जैसे देखिए समझौता एक्सप्रेस को बीच में रोक देना, क्या मतलब है इसका? ये इसका तो सीधा स...
क्या दर्शाता है, क्या मैसेज कन्वे करना चाह रहा है पाकिस्तान? इतने सारे यात्री प्रभावित हुए, आपने अचानक से समझौता एक्सप्रेस को बीच में रोक दिया, यहाँ भारत से इंजन लेकर जाया जा रहा है, ये सब क्या, आखिर पाकिस्तान क्या दर्शाने की कोशिश कर रहा है?
हम्म, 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 हम्म। कुछ नहीं, ये बचकानी हरकत है। पाकिस्तान को जिस तरह से हम लोग अपरिपक्व मुल्क मानते थे, और इस इस अर्थ को उसने और बढ़ाया है। ये जो विश्वास लोगों का था कि पाकिस्तान एक इमेच्योर एक कंट्री है, एक एक अप, अपरिपक्व मुल्क है, जो राजनीतिक तौर पे कभी परिपक्व अभी तक हुआ ही नहीं है, यह उसी की ओर इशारा है।
आपको याद हो, याद होगा मनोज जी, एक समय था जब आतंकी गतिविधियां देखने को मिलती थी भारत में और ये स्टेटमेंट आता था भारत की तरफ से कि हम यूएन में इस बात का जिक्र करेंगे और हम कोई भी बातचीत नहीं करेंगे। क्या अब वही रवैया पाकिस्तान की तरफ से देखने को मिल रहा है?
देखिए, जाने अनजाने में कई बार जैसे भारत में हुआ था, राजनीतिज्ञों ने इसे एक ऐसा मुद्दा बना दिया था, ऐसा लगता था जैसे कि ये बहुत बड़ा कोई मुद्दा हो 370, इसका जिक्र भी अगर कर दिया जाए तो शायद Kashmir में न जाने क्या हो जाए। और जिसका नतीजा ये था कि पाकिस्तान इसका नाजायज़ फ़ायदा उठाता था। उस वक्त पाकिस्तान ये कहता था कि भारत को संबंध विच्छेद नहीं करना चाहिए, बातचीत करना चाहिए, और दूसरी तरफ वो आतंकवाद को फैलाता था, यानी जिसको कहते हैं कि मुंह में राम और बगल में छुरी। बाहर से तो ठीक रहता था लेकिन आतंकवाद को बढ़ावा दे। अब देखिए चीज़ें बदल गई हैं।
आज आज
अब हालात अगर देखिएगा तो ये चीज़ें बदल गई हैं। जो बात भारत कहता है था पहले, वो पाकिस्तान का सुर हो गया है।
वो अब पाकिस्तान कर रहा है। आज शाम आठ बजे, अब से कुछ ही देर में हम देखेंगे कि प्रधानमंत्री मोदी जो है देश को संबोधित करेंगे और पहले ही करने वाले थे, खैर वो जैसे ही अब राज्यसभा और से ये पारित हो गया था Jammu Kashmir तीन सौ सत्तर धारा हटाने का, सुषमा स्वराज के निधन की वजह से इसको थोड़ा डिले किया गया। क्या आज ये माना जाए कि पाकिस्तान को लेकर भी क्या हम ये कह सकते हैं कि प्रधानमंत्री मोदी का कोई बड़ा स्टेटमेंट आएगा,
अब देखिए इतने बड़े विजय के बाद मुझे नहीं लगता, जी हाँ जी हाँ बिल्कुल बिल्कुल, मुझे नहीं लगता कि प्रत्यक्ष तौर पे प्रधानमंत्री पाकिस्तान का नाम लेंगे, क्योंकि इसकी कोई आवश्यकता नहीं है।
क्योंकि देश की नजरें टिकी हुई हैं,
और घी में मतलब आग में घी डालने का काम बिल्कुल नहीं करेंगे वो, क्योंकि जान रहे हैं कि पाकिस्तान अपरिपक्व मुल्क है, बचकानी हरकत कर रहा है, इसलिए बचकानी हरकत करने वालों को ऐसा कोई उकसावा भरी बात प्रधानमंत्री करेंगे ऐसा मुझे नहीं लगता।
बौखलाया हुआ है इस चाइना हर बार पाकिस्तान को सपोर्ट करता था, हमने देखा था कई उसके स्टेटमेंट चाइना के आते थे, गलत चीज़ों पर भी चाइना ने पाकिस्तान को सपोर्ट किया है, पर इस बार बैकफुट पर नजर आ रहा है चाइना।
देखिए, हम लोग अभी न्यूज़ रूम में बात भी कर रहे थे कि स्थिति कैसे बदली है, चूँकि पिछले पहले वाले कार्यकाल में प्रधानमंत्री जब विदेश दौरे पे जाते थे तो उनकी काफ़ी आलोचना होती थी कि कहाँ घूमने जा रहे हैं, कितने खर्च हो रहा है, ब्यौरा क्यों नहीं देते, हासिल क्या हुआ, बताएं प्रधानमंत्री की क्या वो लेकर के आए। तो देखिए, कूटनीतिक मामलों में, विदेश नीति के मामलों में जब वक्त बीतता है और कुछ ऐसी प्रतिकूल परिस्थिति जब आती है तब पता चलता है कि कितनी कूटनीतिक सफलता मिली है। तो तो पिछले पाँच सालों में सुषमा स्वराज ने और नरेंद्र मोदी ने जो कूटनीतिक आधारशिला रखी थी, जो बेस तैयार किया था, उसी का नतीजा है कि चाइना भी कुछ नहीं कह रहा है।
ये भारत की बहुत बड़ी कूटनीतिक जीत मानी जाए। आज शांत बैठा हुआ है।
अमेरिका ने, जी हाँ, अमेरिका ने कुछ कहा भी तो बहुत संयमित शब्दों में कहा कि दोनों देशों को संयम रखना चाहिए। ये तो एक जनरल स्टेटमेंट है जो कहा, लेकिन किसी ने ये नहीं कहा कि, किसी ने ये नहीं कहा कि ये दोनों के बीच का मामला है और भारत ने ऐसा क्यों किया, यूएन में बात चलनी चाहिए थी, ऐसा किसी ने कहा।
एक जनरल स्टेटमेंट है, एक फॉर्मेलिटी के तौर पर एक कंट्री का स्टेटमेंट आना चाहिए, उसने दिया।
तो ये कूटनीतिक जीत है ये।
नहीं, ये ये समझाइए, पाकिस्तान में जो एक आर्थिक मंदी आई हुई है, इकोनॉमी वहाँ की नीचे गिरती जा रही है और भारत की इकोनॉमी एक तरह से बूस्ट होती जा रही है।
हम्म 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 हम्म।
आ, मतलब हम काफ़ी ग्रो करते जा रहे हैं।
हम्म।
ऐसे में पाकिस्तान का इस समय ऐसे बयान देना, क्या पाकिस्तान अपने आप पर गलत नहीं कर रहा है?
देखिए, पाकिस्तान ने पहले कहा कि हम वाणिज्यिक रिश्ते को तोड़ रहे हैं, उसके बाद राजनीतिक रिश्ते को तोड़ दिया। मैं आज देख रहा था फ़िल्म, हाँ,
फिल्मों की भी बात आज हुई है कि देखिए आप कल्चरल डिफरेंसेस भी अब पाकिस्तान ला रहा है। ऐसा पहली बार नहीं हुआ, इससे पहले भी हुआ है, बट हाँ, बट उसका भी एयर स्पेस का भी जिक्र, उसको भी आंशिक तौर से पाँच सितंबर तक बंद कर दिया गया है।
ऐसा तो कई बार होता है कि फ़िल्मों पर रोक लगाई जाती है। हम्म। तो देखिए कितनी हास्यास्पद बात है कंचन जी, क्योंकि भारत का जहाँ जीडीपी लगभग आठ के बराबर है, भारत विश्व का छठा प्रगतिशील करता हुआ प्रगतिशील देश है जीडीपी ग्रोथ रेट के हिसाब से देखा जाए। फ्रांस को भी भारत ने पीछे छोड़ दिया है। दूसरी तरफ पाकिस्तान की ऐसी स्थिति है, उसने कहा कि निर्यात हम रोक रहे हैं।
हाँ,
अब देखिए, हम देख रहे थे कि लगभग तिरसठ करोड़ रुपए का तो भारत सिर्फ ताज़ा फल खरीदता था वहाँ से। उसके बाद सीमेंट का निर्यात होता था पाकिस्तान से और चमड़ा का निर्यात होता था वहाँ से।
लेदर, हाँ,
तो देखिए, भारत की तो आवश्यकता नहीं है कि वहाँ से निर्यात ना हो तो भारत का काम रुक जाएगा, ऐसा तो है नहीं।
ऐसा नहीं है, कोई फर्क नहीं पड़ना है, पर पाकिस्तान को कितना फर्क पड़ेगा इससे?
उल्टे का उल्टे जो पाकिस्तान की जो स्थिति है वहाँ अभी खबर ये भी वहाँ की आ रही है वहाँ के मीडिया के हवाले से कि वहाँ पे वैसे तो पाकिस्तान को गधों का देश वैसे भी कहा जाता है, क्योंकि गधा विकास योजना जो चलाई जा रही है वहाँ पे, वहाँ तो प्रधानमंत्री आवास के और कार्यालय के आसपास के वहाँ पे गधों को, भैंसों को बेचा गया है खर्च चलाने के लिए। तो अब तो लोग मजाक में ये कह रहे हैं कि प्रधानमंत्री जो पाकिस्तान के हैं वो कहाँ से खर्च चलाएंगे, अब लगता है कि गधों को बेच के ही खर्च चलाएंगे वो। तो ये दो राय नहीं है, छिपी नहीं है। पाकिस्तान अमेरिका गए थे वहाँ हाथ पसारने के लिए कि वहाँ से कुछ मिल जाए।
हाँ, कुछ मिल जाए पर हुआ
तो जो माली हालत है, अब देखिए वहाँ पाकिस्तान की जो स्थिति है, मैंने कहा कि वहाँ की जो पूरी राजनीति की धुरी था वो Kashmir था। सब बातें गड़बड़ हो जाएं लेकिन Kashmir प्रमुख रहे, ये कोशिश होती थी। अभी भी वहाँ यही हो रहा है, आज भी हो रही है।
वही कोशिश आज भी की जा रही है और इसी वजह से एक के बाद एक स्टेटमेंट पाकिस्तान की संसद में खलबली मची हुई है।
वहाँ गुर्बत की बात नहीं हो रही, वहाँ गरीबी के गुर्बत की बात नहीं हो रही, वहाँ अभी भी Kashmir की बात हो रही है, जब जबकि फिजूल है ये,
अब इसका कोई मतलब नहीं बनता है बिल्कुल।
इसका कोई मतलब नहीं।
और देखिए जिस तरह से पाकिस्तान को लेकर खबरें सामने आ रही है, संसद में हंगामा हो रहा है, विदेश मंत्री पाकिस्तान के कुछ कह रहे हैं, इमरान खान कुछ कहते हुए नजर आ रहे हैं, लेकिन पाकिस्तान को अब ये बात समझ लेनी चाहिए कि Kashmir में धारा 370 हटा दी गई है और अब Kashmir में नॉर्मलसी वापस आ रही है। आज हमारे पोर्टल में इतना ही, आज हमारे इस डिस्कशन में इतना ही। आप देखते रहिए इन खबर।
InKhabar चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।